STAX and STA instruction in 8085 micrometer यह ज़र instruction है यह हमेशा opposite flow करती है सभी instructions left से right की डाइट की तरफ store करती है लेकिन यह instruction right से left की तरफ store करती है store करने की instruction right से left की तरफ move करती है STAX है store accumulator indirect यानि कि indirectly store करना accumulator को data को जैसे कि यह से पैदे हम लोड करेंगे अपने 8000 address को उसके बाद move करेंगे उसके बाद store करेंगे देखो यह हमारी instruction है सारी इस तरह से move करेंगे यानि में जैसे memory का data accumulator में move करेंगा लेकिन store में accumulator का data हमारे किसी bit memory location पे move करेंगा यह opposite होती है जैसे कि यह हमारे registers है इसमें 80000 DE location शो कर रहा है address इस address सबसे पहले क्या करेंगे लोड करेंगे हम 8000 address की सबसे पहले लोड करेंगे कि यह address memory में किस location पी है जैसे कि हम 8000 memory location का address memory में मिलता है उसके बाद हमें move करवाना है STAX instruction ले आनी है यानि हमारा जो data पढ़ा है अब सबसे पहले हमने क्या कि memory के data को अपने जो हमारे किसी system data पढ़ा उसे accumulator में लोड किया उसके बाद उस data को store करना है indirectly इस हमरे memory location में उसके बाद store instruction लगाई जो indirectly है वो गई हमारे data basis के थुरू memory में और 8000 memory location जिसमें हमने show किया था उसको जाके store हो गई इसको indirect इसलिए बोलते हैं क्योंकि सबसे पहले हमने address को दिखाना पढ़ता है लोड करना पढ़ता है उसके बाद उसमें direct को डाटा को store करना पढ़ता है नेक्स्ट है हमारी STEX SSTA यानि कि store accumulated direct उसमें क्या होता है कि indirect हमें अपने address को show नहीं करना पढ़ता है direct हम किसी भी location पर के data को store कर सकते हैं जैसे कि इसने direct कहा है कि हमने 8000 memory location पे अपने accumulator के data को store करना है तो इसमें accumulator में F2 पढ़ा है F2 को भी हमें केजी से move करवाने की ज़रूरत नहीं है और यह directly हमारे 8000 location पे जाके store हो जाएगा इसलिए से direct बोलते है क्योंकि इसमें address को हमें load नहीं करना पढ़ता है और STAX में हमें address को load करना पढ़ता है इसलिए इन दोनों में यही फरक है और यह दोनों store instruction हमेशा जैसे कि कहा है acculator से यानि कि left से right की side move करेंगी और वाकि सब instruction right से left की side move करती है यह हमारी STX and STA instruction थैंक यू